रेवा शहर में पुश्तैनी दुकान को लेकर एक ही परिवार के लोगों में कब्जा करने को लेकर विवाद की स्थिति निर्मित हो गई। यहां दुकान संचालक के परिवार की महिलाओं व पुरुषों ने दुकान में जबरन घुसकर कब्जा करने का प्रयास किया। मौके पर दोनों पक्षों के बीच विवाद की स्थिति निर्मित होते ही पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मामले को शांत कराया है। दरअसल मामला शहर के सिविल लाइन थाना क्षेत्र स्थित पुराने बस स्टैंड के समीप बांसघाट मोहल्ले का है, जहां विश्वकर्मा परिवार की पुश्तैनी दुकान में वेल्डिंग का कारोबार संचालित किया जा रहा है। बताया गया कि पीड़ित दुकान संचालक द्वारा जिस दुकान में अपना कारोबार संचालित किया जा रहा है वह उसकी पुश्तैनी दुकान है, जिसे पहले उसके पिता चलाते थे और अब वह खुद चलाता है। लेकिन परिवार के ही कुछ लोग उस वक्त दुकान में कब्जा करने का प्रयास कर रहे हैं। पीड़ित दुकान संचालक ने बताया कि जिस दुकान में वह अपना कारोबार संचालित करता है वह उसकी पुश्तैनी दुकान है, जिसे पहले उसके पिता चलाते थे और अब वह खुद संचालित करता है। लेकिन परिवार के ही कुछ लोग उक्त दुकान में कब्जा करने का प्रयास कर रहे हैं, जबकि दुकान के बंटवारे का प्रकरण न्यायालय में विचाराधीन है। बताया गया कि आज दोपहर अचानक से पहुंची कुछ महिलाएं व पुरुषों ने दुकान में जबरन कब्जा करने का प्रयास किया, जिसके चलते मौके पर विवाद की स्थिति निर्मित हो गई, जिसकी सूचना मिलते ही पहुंची पुलिस ने मामले को शांत कराया है। इधर जबरन कब्जा करने का प्रयास करने वालों ने दुकान को बंद करा दिया है, जिससे पीड़ित का कारोबार अब पूरी तरह से ठप हो गया है।
यहाँ पे दुकान के कब्जों को लेके विवाद हो रहा है, तो यहाँ के जो वो है उनका ये कहना है कि पूरी दुकान में आपने कब्जा किया।
कब्जा हमने किया नहीं है, वो बब्बा हमारे हमें दे के गए हैं, इसलिए हम उसको चला रहे हैं। और आज से नहीं, करीब 40 साल से चला रहे। पहले पापा चला रहे थे, अब हम चला रहे हैं। अब बीच में आके इन लोग अवैध रूप से इसमें आके कब्जा करेंगे तो क्या करेंगे सर हम लोग? हैं?
उनका ये कहना है कि 3 हिस्से हैं।
अरे
तीन मेरे बच्चे खुद ही हैं सर, मेरे तीन लड़के खुद हैं,
तीन हिस्से हैं तो तीन हिस्सा ये थोड़ी है कि उनके नाम से करके गए हैं।
मेरे तीन बच्चे भी हैं ना,
और उसमें ये चल रहा है, जब सिविल में कोर्ट में चल रहा आदेश के लिए, तो क्यों ये परेशान करते बीच में आके चलती दुकान बंद करवा देते हैं। अभी बताइए दुकान कितने दिन बंद रहेगी, क्या करेंगे हम उसके लिए?
हमारे भी बच्चे छोटे छोटे क्या खाएंगे?
जिनका काम रखा वो परेशान होंगे, हम लोग कहाँ जाएंगे बताइए? हैं?
क्या नाम है?
हमारा नाम अभिषेक विश्वकर्मा। हाँ, न्यायालय में इसका प्रकरण चल रहा है, तो ये अवैध रूप से आके कब्जा करने की वो कर रहे हैं ना। कोर्ट से जब आदेश लेके आए हैं कि हम मानते हैं कि हाँ इनको अगर मिलना चाहिए तो कोर्ट से ना मिलेगा कि हम दे देंगे। हमारा कब्जा है तो हमारा ही रहेगा।
जबरदस्ती के लिए आते हैं, देखिए लड़ाई करते हैं, लेडीजों को लेके आएंगे। हमें तो छू मालूम है क्या कह दिएगा कि अगर छू दिए ना तो आपको आके कपड़ा फाड़ के ले जाके थाने में FIR डलवा देंगे।
हाँ, वो खुद बोली थी इनकी बहू, इनका लड़का बोलता कि हम साड़ी फाड़ के लेंगे हम अपनी।
अपने मतलब हमारी भाभी को लेके, बड़ी मम्मी को लेके आएगा वो साली, उनको भी लेके चले आए जो रिश्तेदार हैं उनको भी, वो भी मतलब आई थी उनको वो करवाने के लिए।
कि कुछ दीपू करेंगे तो हम जल्दी से रिपोर्ट कर देंगे।
हम तो दुकान से बाहर बैठे थे, पूछ लीजिए पड़ोसियों से कि कहाँ जाके बैठे थे। हम ये सोच रहे थे कुछ हमारे नाम से जाके लिखवा ना दे थाने पे।
2-3 दिन हो गया सर।
हमारा भी ले लीजिए ना स्टैंड।